True detective night country देखने के बाद रियलाइज हुआ कि True Detective का पहला सीजन किस लेवल का मास्टरपीस था। नाइट कंट्री के पहले कुछ एपिसोड्स में ही समझ गए कि इसकी स्टोरी भी इनडायरेक्टली सीजन वन के साथ कनेक्टेड है। इसीलिए सोचा कि नाइट कंट्री की डिटेल्स में जाने से पहले ओजी सीजन वन का फास्ट फॉरवर्ड रिकैप बना लिया जाए। कहानी की शुरुआत हुई 1995 में। मार्टिन हार्ट एकेए मार्टी और रस्टिन कोल एकेए रस्ट नामी दो डिटेक्टिव्स एक मर्डर इन्वेस्टिगेशन करने लुइजियाना में थे। 28 साल की प्रोस्टिट्यूट डोरा लैंग को किसी ने बुरी तरह से मारकर उसकी बॉडी को एक खेत में सजा के रखा था। लैंग के बॉडी पर बने निशान और आसपास रखे ऑर्नामेंट्स देखकर यह साफ जाहिर हो रहा था कि शायद किसी कल्ट ने इस लड़की की बलि चढ़ाई होगी। अब थोड़ा मेन कैरेक्टर्स के बारे में बात कर लेते हैं। रस्ट का पास थोड़ा डार्क है। अपनी बेटी को खोने के बाद रस्ट एक नंबर का चरसी और बेवड़ा बन गया था। मार्टी को रस्ट की अजीब सी डीप और हवाई बातें जरा भी पसंद नहीं थी, बट फिर भी अपनी बीवी मैगी के बहुत समझाने के बाद उसने रस्ट को घर पर डिनर के लिए बुलवा लिया। रस्ट फुल ऑन टल्ली होकर मार्टी के घर डिनर करने चला गया। यही हम समझ गए कि मार्टी और रस्ट के पर्सनल रिलेशंस कभी नहीं सुधरने वाले। एनीवेज, लैंग के एक्स हस्बैंड ने इन्हें बताया कि जब उसने आखिरी बार डोरा से बात की थी तब वो किसी किंग के बारे में बात कर रही थी। आसपास की गांव की तलाशी लेने पर मार्टी और रस्ट को पता चला कि कुछ दिनों पहले यहां से मरी फॉन्टेनोट नामी एक बच्ची भी गायब हुई थी। मरी के घर पर भी वो मर्डर साइट वाले ऑर्नामेंट्स यानी ये लकड़ी के घोंसले मिले थे, जिन्हें डेविल्स नेस्ट कहा जाता है। यहाँ पर ढेर सारी अजीब अजीब चीजें हो रही थी, जैसे कि एक बच्चे ने रिपोर्ट किया कि हरे कान वाला स्पेगेटी मॉन्स्टर जंगल में उसका पीछा कर रहा था। True Detective Season 1 की स्टोरी मल्टीपल टाइमलाइंस में चलती है, तो हम बार बार फ्लैशबैक और प्रेजेंट टाइम में आते जाते रहेंगे। प्रेजेंट टाइम यानी शो का प्रेजेंट टाइम 2012। ओके, तो प्रेजेंट टाइम में दो डिटेक्टिव्स बूढ़े मार्टी और रस्ट का अलग अलग पर्सनल इंटरव्यू ले रहे थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक मार्टी और रस्ट ने लैंग मर्डर को 1995 में ही सॉल्व कर दिया था, बट इन दो नए डिटेक्टिव्स को हाल ही में एक और लड़की की डेड बॉडी मिली है। उसे बिल्कुल डोरा लैंग के स्टाइल में ही मारकर सजाया गया था। अब या तो ये कोई कॉपीकैट किलर है या फिर असली मर्डरर आज भी आजाद घूम रहा है। यही हमें पता चला कि किसी झगड़े की वजह से मार्टी और रस्ट ने बरसों तक एक दूसरे से बात नहीं की। रस्ट की बेटी एक कार एक्सीडेंट में मारी गई थी। उसके बाद रस्ट और उसकी बीवी के बीच झगड़े शुरू हो गए और उनकी शादी टूट गई। रस्ट चार साल तक एक ड्रग कार्टेल के अंदर अंडरकवर एजेंट बनकर काम कर रहा था। इसी दौरान मेथड एक्टिंग दिखाने के चक्कर में रस्ट खुद भी कार्टेल के साथ बैठकर ड्रग्स पेलने लग गया। चार साल बाद रस्ट ने एक शूटआउट में कार्टेल के कुछ मेंबर्स को मार दिया और खुद भी बुरी तरह से जख्मी हो गया। हॉस्पिटल से रिकवर होने के बाद रस्ट ने अपने बॉस से सिफारिश लगाकर होमोसाइड ज्वाइन कर लिया और लुइजियाना शिफ्ट हो गया। अंडरकवर मिशन के दौरान हैवी ड्रग यूज करने की वजह से रस्ट को बरसों तक हेलुसिनेशंस आते थे।
जिसके बारे में इसने किसी को नहीं बताया। मार्टी का भी किसी वजह से डिवोर्स हो गया था और वो भी अभी अकेला है। ओके, फ्लैशबैक टाइम 1995। रस्ट ने भांप लिया कि मार्टी का उसके जवान कलीग के साथ अफेयर चला हुआ है। इसी बात को लेकर रस्ट और मार्टी के बीच अनबन छिड़ गई। रस्ट को शुरू से ही यहाँ के लोकल प्रीस्ट बिली ली टटल के कैरेक्टर पर डाउट था। लुइजियाना के गवर्नर का कजिन होने की वजह से पुलिस डिपार्टमेंट में टटल की बहुत चलती थी। बिली चाहता था कि police in recent anti Christian crimes की इन्वेस्टिगेशन करने एक स्पेशल टास्क फोर्स बनाए। लैंग केस को स्पेशल टास्क फोर्स के हवाले करने से पहले रस्ट और मार्टी ने अपने बॉस से थोड़े और टाइम की मोहलत मांगी। डोरा के बारे में जानकारी इकट्ठा करने रस्ट और मार्टी यहाँ के लोकल रेड लाइट एरिया में चले गए, जहां गायब होने से पहले डोरा काम किया करती थी। डोरा के एक फ्रेंड ने इन्हें उसकी पर्सनल डायरी दे दी। उस डायरी के अंदर डोरा ने बार बार कार्कोसा और किसी येलो किंग के बारे में लिखा था। रस्ट समझ गया कि मरने से पहले डोरा के कातिल ने उसे भर भर के मेथ और एलएसडी का नशा करवाया होगा। इसी डायरी की मदद से रस्ट और मार्टी इस खंडर चर्च की लोकेशन पर पहुंचे, जहां इन्होंने देखा कि चर्च की दीवार पर बिल्कुल वैसा ही स्केच बना था जैसा कातिल ने डोरा लैंग के साथ किया। नेकेड बॉडी, पीठ पर बना यह अजीब सा सिंबल, हिरन के सिंग और साइड में रखा यह घोंसला। दोनों समझ गए कि वो बिल्कुल सही रास्ते पर जा रहे हैं। फिर ये दोनों चर्च के ओनर जोल से पूछताछ करने चले गए। जोल ने इन्हें बताया कि डोरा अक्सर किसी लंबे चौड़े आदमी के साथ चर्च आया करती थी। उस आदमी के चेहरे पर एक बड़े से घाव या स्कार का निशान बना था। इससे ज्यादा इसे कुछ नहीं पता। मार्टी और रस के पास अब ज्यादा टाइम नहीं था। उन्हें जल्द से जल्द इस केस को सॉल्व करना होगा, वरना टटल की स्पेशल फोर्स इनके केस पर कब्जा कर लेगी। रस्ट लैंग जैसे सिमिलर केसेस को ढूंढने पुराने फाइल्स की छानबीन करने लगा। तभी उसे रियन ओलिवियर के बारे में पता चला, जिसकी मौत किसी एक्सीडेंट में हुई थी। एविडेंस में मिले रिचुअलिस्टिक सिंबल से यह साफ जाहिर हो रहा था कि ओलिवियर और लैंग के मर्डर्स आपस में कनेक्टेड हैं। ये दोनों फौरन इस बात की छानबीन करने ओलिवियर के ग्रैंडफादर से मिलने चले गए, जहां इन्हें पता चला कि ओलिवियर बिली टटल के बनाए religious school Light of the Way academy में जाया करती थी, बट वो एकेडमी अभी खाली पड़ी थी। यहाँ पर इस लॉन मोर चलाने वाले केयर टेकर के अलावा कोई नहीं था। फिर इन्हें पता चला कि मरने से पहले ओलिवियर उसके बॉयफ्रेंड रेजी लड्डू के साथ भाग गई थी। लड्डू एक क्रिमिनल और रिपीटेड सेक्स ऑफेंडर था, जो कि जेल में डोरा लैंग के एक्स हस्बैंड का रूममेट था। यह सुनते ही दोनों फौरन लड्डू को ढूंढने निकल पड़े। डोरा के एक्स हस्बैंड चार्ली ने इन्हें बताया कि हाँ, उसने लड्डू को चार्ली का बस फोटो दिखाया था। जेल में लड्डू अजीब अजीब से बातें करता था। इसने चार्ली को एक ऐसे अमीर लोगों के कल्ट के बारे में बताया जो कि एक साथ आकर औरतों और बच्चों की बलि चढ़ाकर शैतान की पूजा किया करते थे। चार्ली से इन्हें पता चला कि टायरोन वीम शायद लड्डू का पता जानता होगा।
रस्ट ने वीम को ट्रैक करते हुए उससे लड्डू की लोकेशन ले ली। लड्डू अंडरग्राउंड होकर क्रूसेडर्स नामी बाइकर गैंग के लिए मेथ बनाता था। लकीली अपने अंडरकवर दिनों में रस्ट ने क्रूसेडर्स के साथ जान पहचान बना ली थी। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, रस्ट ने उसी पुराने कवर को यूज करके क्रूसेडर्स की गैंग ज्वाइन कर ली। बाइकर गैंग को अपने ऊपर यकीन दिलाने रस्ट ने एविडेंस रूम से हाई क्वालिटी कोकेन चुरा लिया था। रस्ट ने ऑफिस में यह बोलकर छुट्टी ले ली कि वो अपने बीमार बाप से मिलने जा रहा है। दूसरी तरफ जेलेसी के मारे मार्टी ने लीसा के बॉयफ्रेंड को कूट दिया। ये देखकर लीसा की सटक गई और उसने मार्टी की बीवी मैगी को अपने अफेयर के बारे में सब कुछ बता दिया। अफेयर का पता चलते ही मैगी बच्चों को लेकर घर से बाहर चली गई। उधर रस्ट ने गैंग में एक नया दोस्त बना लिया, जिंजर। फिर रस्ट ने जिंजर के साथ डील कर ली कि अगर वो उसे गैंग के मेथ प्रोड्यूसर यानी लड्डू का पता बताता है तो बदले में ये उसकी राइवल गैंग को लूटने में मदद करेगा। पर इनका ये साइड मिशन बुरी तरह से फेल हो गया और रस्ट मार्टी की मदद से जिंजर को पकड़कर अपने साथ ले गया। प्रेजेंट टाइम में अब नए डिटेक्टिव्स को रस्ट और मार्टी की स्टोरी पर शक होने लग गया था। 1995 में रस्ट ने अपने बीमार बाप से मिलने छुट्टी तो ली थी, बट किसी भी हॉस्पिटल में रस्ट के पिताजी का कोई रिकॉर्ड नहीं था। By the way, Rust Cohle के पापा को याद रखना, अगले वीडियो में काम आएगा। 1995 जिंजर की मदद से रस्ट ने लड्डू के कजिन भाई और पार्टनर डी वॉल से मीटिंग फिक्स कर ली। मामला गड़बड़ लगने की वजह से डी वॉल ने रस्ट के साथ काम करने से मना कर दिया, बट वो ये नहीं जानता था कि मार्टी सीक्रेटली उसका पीछा कर रहा है। डी वॉल का पीछा करते हुए मार्टी ने उनकी सीक्रेट मेथ लैब ढूंढ ली। रस्ट ने नोटिस किया कि मेथ लैब के रास्ते में लड्डू ने बूबी ट्रैप्स बिछाए रखे थे ताकि कोई अनवांटेड शख्स लैब में पहुंचने से पहले ही बम से फटकर मर जाए। मार्टी ने चुपके से लैब में जाकर लड्डू को अरेस्ट कर लिया। बाहर रस्ट ने डीवॉल को अपनी बातों में उलझाए रखा। लैब की तलाशी लेते वक्त मार्टी ने देखा कि ये दोनों भाई मासूम बच्चों को बंदी बनाकर उन्हें असॉल्ट कर रहे थे। अनफॉर्चुनेटली उसमें से एक बच्चे की मौत हो गई थी। यह देखते ही मार्टी ने गुस्से में जाकर लड्डू का भेजा उड़ा दिया। फिर इन दोनों से अपनी जान बचाकर भागते हुए डी वॉल उन्हीं के बिछाए बूबी ट्रैप में फटकर मर गया। फिर रस्ट ने AK-47 उठाकर आसपास के एरिया में गोलियां बरसा दी ताकि वो ऑफिस जाकर सबको फेक स्टोरी बताए कि यहां हुए भयानक शूटआउट में लड्डू ब्रदर्स मारे गए। इनका यह आइडिया काम कर गया और अपनी जान पर खेलकर किलर्स को मारने की खबर फैलते ही डिपार्टमेंट और पूरे टाउन में इन दोनों की जबरदस्त हवा हो गई। 2012 में चले इंटरव्यू में भी रस्ट और मार्टी ने डिटेक्टिव्स को यही वाली फेक स्टोरी बताई। ओके, 1995 टाइमलाइन वाली कहानी खत्म। अब फ्लैशबैक स्टोरी शिफ्ट होगी 2002 वाली टाइमलाइन में। देख के लग रहा था कि मार्टी की फैमिली प्रॉब्लम्स फाइनली सॉल्व हो गए और सरप्राइजिंगली रस्ट भी रिलेशनशिप में है। रस्ट अब इंटरोगेशन में एक्सपर्ट बन गया। ऐसे एक किलर से गुनाह कबूल करवाने के बाद उस किलर ने रस्ट से रिक्वेस्ट की कि अगर वो उसकी सजा कम करवाएगा तो बदले में किलर रस्ट को 1995 वाले असली कातिल का नाम बताएगा। लैंग मर्डर केस के पीछे लेडू ब्रदर्स नहीं बल्कि बहुत ही पावरफुल ग्रुप का हाथ है। उस कैदी के मुंह से येलो किंग का नाम सुनते ही रस्ट समझ गया कि ये बंदा सच बोल रहा है, क्योंकि पुलिस ने येलो किंग वाली इंफॉर्मेशन पब्लिक से छुपाई रखी थी। रस्ट ने गुस्से और इमोशंस के बहाव में उस कैदी की पिटाई शुरू कर दी ताकि वो उसे असली सीरियल किलर का नाम बता दे, जो कि अपेरेंटली अब भी खुलेआम मर्डर्स कर रहा था। ये देखते ही आसपास के पुलिस ऑफिसर्स ने रस्ट को बाहर भेज दिया। खुद को और ज्यादा कन्विंस करने रस्ट लैंग के मर्डर साइट और उस पुराने चर्च चला गया। वहां रखे अपडेटेड ऑर्नामेंट्स और स्केचेस को देखकर रस्ट अब पूरी तरह से कन्विंस हो गया। रस्ट ने फौरन जाकर इसकी खबर मार्टी को दे दी, बट अनफॉर्चुनेटली इनके जेल पहुंचने से पहले ही उस कैदी ने खुद की जान ले ली थी। मरने से पहले कैदी को इस पब्लिक फोन से कोई कॉल आया था। रस्ट और मार्टी को पूरा भरोसा हो गया कि असली कातिल वाकई में आजाद घूम रहा है। Now back to the present time. Detectives ने मार्टी को बताया कि उन्हें लगता है कि 1995 और हाल ही में हुए सिमिलर मर्डर्स के पीछे रस्ट कोल का हाथ है। उसी ने मार्टी को फंसाकर अपने सारे गुनाह का जिम्मेदार लड्डू ब्रदर्स को ठहराया होगा। डोरा लैंग जैसा ये सिमिलर मर्डर केस भी रस्ट के टाउन में वापस आने के बाद ही हुआ था। एविडेंस में इनके पास बैकग्राउंड में खड़े रस्ट के फोटोज भी थे। इतना ही नहीं, डिटेक्टिव्स को लगता है कि दो साल पहले बिली टटल को भी रस्ट ने ही मारा होगा। डिटेक्टिव्स ने ये सारी बातें सीधा रस्ट को भी बता दी। ये सुनते ही रस्ट गुस्से में उठकर इंटरव्यू से बाहर चला गया। 2002 रस्ट ने सीक्रेटली अपनी अलग इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी थी। रस्ट ने नोटिस किया कि बहुत सारे पुराने मिसिंग पर्सन का कनेक्शन सीधा बिली टटल के बनाए वेल स्प्रिंग स्कूल के साथ है। स्कूल के रिटायर्ड पास्टर ने रस्ट को बताया कि टटल फैमिली स्कूल में होने वाले चाइल्ड मोलेस्टेशंस को कवर करती थी। रस्ट यहां से निकलकर केली से मिलने चला गया। यह वही लड़की है जिसको मार्टी ने लेडू के मेथ लैब से छुड़ाया था। जबरदस्त टॉर्चर और मोलेस्टेशन सहने की वजह से केली की दिमागी हालत ठीक नहीं थी। यहीं रस्ट को पता चला कि लेडू ब्रदर्स के अलावा वहां पर एक तीसरा अटैकर भी आता था जिसके चेहरे पर एक बड़ा सा स्कार बना था। उस अटैकर के बारे में सोचते ही केली जोर जोर से चीखने लगी। टटल का रिएक्शन चेक करने रस्ट जानबूझकर उससे पूछताछ करने चला गया। एज एक्सपेक्टेड, चाइल्ड मोलेस्टेशन और मिसिंग पर्सन का टॉपिक निकलते ही टटल के चेहरे का रंग उड़ गया। टटल ने फौरन जाकर रस्ट के डिपार्टमेंट में कंप्लेंट कर दी, जिसके बाद रस्ट के बॉस ने उसे कुछ दिनों के लिए सस्पेंड कर दिया। बट रस्ट को जो चाहिए था वो मिल गया। टटल का चेहरा देखते ही रस्ट समझ गया था कि वो सही रास्ते पर है। दूसरी तरफ मार्टी ने डोरा लैंग की दोस्त के साथ अफेयर शुरू कर दिया। ये वही लड़की है जिसने 1995 में रस्ट और मार्टी को डोरा की डायरी दी थी।
इस नए अफेयर के बारे में पता चलते ही मैगी फौरन गुस्से में रस्ट के घर चली गई और नशे में धुत रस्ट का फायदा उठाकर उसके साथ सेक्स कर लिया। मैगी की इस हरकत से रस्ट काफी गुस्सा था। फिर मैगी ने घर जाकर मार्टी को बताया कि वह अभी अभी उसके पार्टनर रस्ट के बॉल्स बस्ट करके आई है। यह सुनते ही मार्टी ने गुस्से में डिपार्टमेंट जाकर रस्ट के साथ हाथापाई शुरू कर दी। इस पब्लिक इंसिडेंट के बाद रस्ट ने पुलिस फोर्स से रिजाइन कर दिया और बस तब से लेकर आज तक रस्ट और मार्टी ने एक दूसरे से बात नहीं की थी। प्रेजेंट टाइम में डिटेक्टिव्स ने मैगी को इंटरव्यू के लिए बुलवा लिया, जो कि अब दूसरी शादी करके हैप्पी लाइफ जी रही थी। मैगी ने रस्ट के साथ चले अफेयर को पूरी तरह से डिनाई कर दिया और डिटेक्टिव्स के सामने रस्ट की भर भर के तारीफ कर दी। डिटेक्टिव्स के बार बार रस्ट को कातिल बताने की वजह से मार्टी ने भी इंटरव्यू कंटिन्यू करने से मना कर दिया। दस साल तक एक दूसरे का मुंह न देखने के बाद रस्ट ने फाइनली जाकर मार्टी से बात कर ली और उसे अपने साथ फिर से एक बार काम करने के लिए मना लिया। यहां से सारी कहानी प्रेजेंट टाइम में चलेगी। रस्ट ने मार्टी को बताया कि असली किलर के चेहरे पर एक बड़ा सा स्कार बना है और वो किलर किसी सीक्रेट कल्ट का मेंबर है। फिर उस कल्ट के बारे में और जानकारी देने रस्ट मार्टी को एक स्टोरेज रूम में लेकर गया। रस्ट ने सबूतों के जरिए मार्टी को कन्विंस किया कि ये सीक्रेट कल्ट दूसरे मल्टीपल कल्ट्स के रिचुअल्स को कंबाइन करके अपने रिचुअल्स करता है। पिछले कुछ सालों में हुए कई मिसिंग औरतों और बच्चों की मौत की वजह यही कल्ट है और इन सब का कनेक्शन सीधा टटल फैमिली के साथ था। रस्ट ने चुपके से बिली टटल के घर में घुसकर कुछ फोटोग्राफ्स और वीडियो टेप चुराए थे। इन फोटोज और वीडियोज में साफ दिखाई दे रहा था कि उस डार्क कल्ट के मेंबर्स जानवरों के मास्क पहने मरी फोंटनोट को मोलेस्ट करके उसकी किसी रिचुअल में कुर्बानी दे रहे थे। मरी फोंटनो यानी वही बच्ची जिसके बारे में ये दोनों 1995 में भी पूछताछ कर रहे थे। वीडियो टेप में एक मासूम बच्ची को कुर्बान होता देख मार्टी का सर चकराने लगा, लेकिन रस्ट ने मार्टी से वादा किया कि उसने टटल को नहीं मारा। शायद इस टेप के खो जाने के बाद ब्लैकमेल के डर से कल्ट के दूसरे मेंबर्स ने टटल को मारा होगा। मार्टी को लेडू के एक फैमिली मेंबर से पता चला कि रेगी और डीवॉल का वाकई में एक तीसरा पार्टनर भी था जिसके चेहरे पर एक बड़ा सा स्कार बना था। फिर टटल फैमिली का बैकग्राउंड चेक करते वक्त रस्ट और मार्टी को पता चला कि टटल का एक हाफ ब्रदर है जो कि चिल्ड्रस फैमिली का मेंबर था। उसके बेटे के चेहरे पर भी एक बड़ा सा स्कार बना है। ओके, अब जाके सब कुछ कनेक्ट होने लग गया। मार्टी के कलीग जेराची को उसके बॉस ने जबरदस्ती मरी फोंटेनो की इन्वेस्टिगेशन क्लोज करने के लिए कहा था। जेराची के बॉस यानी वेरमोलिन पेरिस शेरिफ का नाम है टेड चिल्ड्रेस, यानी खुद शेरिफ भी सीरियल किलर के फैमिली का मेंबर है।
पहले टटल फैमिली और अब सौतेली चिल्ड्रेस फैमिली, सबके एकदम ऊपर तक कनेक्शंस है। जराची से इंफॉर्मेशन उगलवाने मार्टी और रस्ट ने उसे किडनैप कर लिया। दूसरी तरफ डिटेक्टिव पपानी और गिलबोग रस्ट के बोले चर्च को ढूंढते हुए रास्ता भटक गए और उन्होंने इस लैंड मोर चलाने वाले बंदे से डायरेक्शंस पूछे। ये वही बंदा है जिससे रस्ट 1995 में light of the way academy की छानबीन करते वक्त मिला था। डायरेक्शंस लेने के बाद दोनों डिटेक्टिव्स इसे थैंक यू बोलकर चले गए, बट डिटेक्टिव्स ये नोटिस करना भूल गए कि लॉन मोर चलाने वाले के चेहरे पर एक बड़ा सा स्कार बना है। यही है real killer Errol Childress. Errol का घर देखकर कोई भी समझ जाएगा कि ये एक साइको कल्ट किलर का घर है। घर पर यह खुद अपनी ही हाफ सिस्टर के साथ लगा हुआ था, फुल ऑन इंसेस्ट सीन्स। और बाजू के कैबिन में एरोल ने अपने बाप की लाश को अभी तक संभाल के रखा है। फिर हमने देखा कि पेशे से एरोल एक पेंटर है। एक स्कूल को कलर मारते वक्त इसने मन ही मन में अपने अगले विक्टिम्स भी सिलेक्ट कर लिए है। मार्टी और रस ने टटल के घर से चुराई टेप दिखाकर जराची से सब कुछ उगलवा लिया। बट इसे भी बस इतना ही पता था कि चिल्ड्रेस और टटल फैमिली के साथ कनेक्शंस की वजह से इसने मरी फोंटेनो का केस क्लोज कर दिया। तभी मार्टी को अचानक से वो ग्रीन स्पेगेटी मॉन्स्टर वाली बात याद आई और ये समझ गया कि शायद वो किलर कोई पेंटर होगा और उसके चेहरे पर लगे ग्रीन पेंट के निशान की वजह से बच्चे उसे ग्रीन मॉन्स्टर समझ रहे थे। 1995 के पुराने सबूतों को चेक करते वक्त इन्हें पता चला कि उस टाइम डोरा लैंग के पड़ोस में ही एक घर को ग्रीन पेंट किया गया था। उस घर को टाउन के लोकल पेंटिंग कंपनी ने कलर मारा था। वो small business Childress and son के नाम से रजिस्टर था। यह देखकर दोनों फौरन ओनर के घर चले गए। बाहर से ही रस समझ गया कि ये उनके किलर का घर है। रस्ट और मार्टी को वहां देखकर एरोल जंगल में भाग गया। अपने घर के पीछे बने इस अंडरग्राउंड खंडर को एरोल ने कार्कोसा का नाम दिया था। कार्कोसा के अंदर घुसते ही रस्ट को हेलुसिनेशंस आने लगे। इसी बात का फायदा उठाकर एरोल ने रस्ट के पेट में छुरा घोंप दिया और मार्टी पर कुल्हाड़ी से हमला कर दिया। देख के लग रहा था कि एरोल दोनों को मार देगा, पर तभी रस्ट ने किसी तरह खुद पर कंट्रोल करके एरोल को हेडशॉट दे दिया। मार्टी ने कार्कोसा में घुसने से पहले डिटेक्टिव्स को खबर कर दी थी। एरोल के मरने के कुछ देर बाद ही डिटेक्टिव्स ने वहां आकर रस्ट और मार्टी को हॉस्पिटल में भर्ती करवा दिया। पुलिस को एरोल के घर के आसपास डोरा लैंग समेत और भी कई विक्टिम्स की हड्डियां मिली, इंडिकेटिंग के रस्ट और मार्टी ने फाइनली असली सीरियल किलर को ढूंढकर ठिकाने लगा दिया। इतना सब कुछ होने के बावजूद भी टटल फैमिली अपनी सेटिंग लगाकर कानून से बच गई। बट रस्ट और मार्टी जैसे ट्रू डिटेक्टिव्स की वजह से टटल फैमिली का सारा रेपुटेशन मिट्टी में मिल गया। हॉस्पिटल से रिकवर होने के बाद मार्टी और रस्ट सदियों से चली आ रही डार्क वर्सेस लाइट की लड़ाई के बारे में बात कर रहे थे। माना कि यूनिवर्स डार्कनेस से भरी पड़ी है, बट रस्ट के हिसाब से ये लड़ाई अब लाइट जीत रही है।
और यहां होता है True Detective Season 1 खत्म। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe for more videos like this. मैंने ऐसे और भी वीडियोस बनाए जिनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you very much for watching and I am hoping to see you in my next one.